हेलो दोस्तो तो कैसे हो आप सब लोग आशा करता हूँ कि आप सब अच्छे होंगे तो दोस्तो इस वीडियो में हम बात करने जा रहें दुनिया की पांस सबसे खतरनाक और भयानक जगा दोस्तों लोग चांद पर चड़ने की बात करते हैं लेकिन धर्ती पर ही दुनिया में ऐसे जंगल भी है जहां आज तक मुनिश्य के कदम नहीं पहुँचे हैं ऐसी बहुत सी जगह है जहां जाना मौत को बुलावा देना समझा जाता है आज मैं आपको दुनिया की पांस सबसे खतरनाक जगह के बारे में बताने जा रहा हूँ इन जगहों पर जाना मौत को दावत देने के जैसा माना जाता है आपने कई बुजर्ग कोई ये कहते हुँ सुना हुआ कि बेटे मैंने इस दुनिया का चपा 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 चान मारा है बलकि कुछ लोग तो ये भी कह देते हैं कि इस दुनिया पर कोई ऐसी जगह नहीं जहां मैं नहीं गया हूँ खास तोर पर ऐसे ही लोगों के लिए आज में दुनिया का कुछ ऐसी खतरनाक जगाओं के बारे में बताने जा रहा हूं जहां जीवन व्यापन नामुम्किन है दोस्तो मनुष्य गुमकड रहा लेकिन फिर भी वो अभी दुनिया का 40% हिस्से पर पहुँच नहीं पाया सच कहा जाये तो जगाओं इतनी खतरनाक है कि अगर कोई पहुँच जाये तो उसकी मौत निश्चित है दोस्तो हर इंसान सुरक्षिस ठान पाना चाता है लेकिन दुनिया में कुछ ठान और जगह ऐसी भी है जहां मनुष्य का जीवन खतरे से खाली नहीं है जिन में से 5 जगाओं के बारे में हम आपको इस वीडियो में बताने जा रहे हैं दोस्तो नमबर एक पर बात करते है बलडी पॉंड जोटी है लेकिन दुनिया की सबसे खतरनाक और जान लेवा जगाओं में सबसे पहले याद की जाती है इसे मौत का तलाब कहें तो गल्त नहीं होगा जापान में स्थित्य ये खूनी पॉंखर जिसका नाम 1775 से बलडी पॉंड है इस कतरनाक खूनी तलाब को जापान के सबसे परसीद स्थानों में से एक माना जाता है इस खूनी तलाब में तैरने पर कड़ी पबंदी है क्योंकि इस पॉखर का दैनिक तापन 200 फारन हाइट है आप सोच रहे होंगे कि इस तलाब को खूनी पॉखर क्यों कहा जाता है तो वो इसलिए क्योंकि इस तलाब का पानी खून के जैसा है अगर आप देखेंगे तो आपको लगेगा कि आप खून ही खून से भरा पुखर देख रहे है इसमें पानी की स्टै से भाप निकलती रहती है जिसे देखर ऐसा लगता है जैसे ये नरक का पानी है तो दोस्तो नमबर दो पर बात करते है साप दीप ब्राजिल इस साप दीप की गिंती दुनिया के सबसे जहरीले सापों के रूप में होती है क्योंकि इस दीप पर साप के काटने पर आदमी 10 मिनिट के अंदर मर जाता है कहा जाता है कि ब्राजिल में सापों के काटने से होने वाली 100 परतिशत मौतों में 90 लोगों की मौत का जिम्मेदार यही सनेक दीप है इस दीप पर वरतमान समय में लोगों के आने जाने पर ब्राजिल की सेना ने परतिबंद लगा रखा है क्योंकि एक बार जो इस खतरनाक सांप दीप पर पहुंच जाता है तो वो जिन्दा वापिस नहीं आपाता वो इसलिए कि इस दीप पर हर 10 फिट जगह पर आप 10 सांप देख सकते हैं दोस्तो नमबर 3 पर बात करते हैं रामरी इस लैंड है दुनिया की तीसरी सबसे खतरनाक और जान लेवा जगह है रामरी आईलैंड है इस दीप के खतरनाक जानवरों ने सबसे सबसे ज़ादा लोगों को अपना शिकार बनाया है इस बात से इस दीप को ओफ वर्ल्ड रिकार्ड में दर्ज किया गया है इस दीप में कई खारे पानी की जीले भी है जो खतरनाक मगर मचों से पूरी तरह भरी हुई है कहा जाता है कि तीसरे विशव यूद के दोरान जापानी सेना के हजार से ज़्यादा जवान बिटिश की सेना से बचने के लिए इस दीप पहुँच गये थे कहा जाता है कि उन सभी सेनिकों में से मातर 20 जवान ही जिन्दा लोटे थे और सभी सेनिकों को मगर मचों ने अपना शिकार बना लिया था तब से रामरी इलेंड को दुनिया के तीसरे सबसे खतरनाक जगा पर जाना जाता है दोस्तो नमबर चार पर बात करते हैं ओकेफोने की दल दल जर्जिया दल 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 दोस्तो चौते नमबर पर दुनिया की सबसे खतरनागा जगाओं में जर्जिया की दल दल जानी जाती है ये जगह पांस नाम की घास से पूरी तरह भरी हुई है ये एक पर भक्षी घास है लोगों ने इस खतरनाक जगह पर घर भी बनाये थे लेकिन उन्हें पास घास ने पूरी तरह से ढख लिया था इस दलदल में मेड़क, जहरीले, मच्छर, सांप और मगरमाच की भारी संक्य है ये जी मनुष्य के लिए जान लेवा और खतरनाक है तो दोस्तों नमबर पांस पर बात कर लेते हैं जवाला मुखी नेपाल इटली इस शहर को मोत की निशानी कहा जाता है ये शहर जवाला मुखी से घिरा हुआ है और एक जवाला मुखी विसपोर्ट दस लाग से अधि जन संक्य है यहां तक कि जवाला मुखी की धलान में भी लोगों का बसे रहा है अगर जवाला मुखी में विसपोर्ट होगा तो दस लाग लोगों की जान को खतरा है इसके अलावा और ही बहुत सारी खतरनाक जगह है जहां मनुष्य के लिए खतरा है दोस्तों अगर आपक का नोर्टिफिकेशन डारेक्ट आप तक पहुंच जाए थैंक्यू दोस्तों